तमस्कार आप दीकर आज तक मैं हूँ आपके साथ नवजोतर अधावा आज बजट सत्र की शुरुवात हो चुकी है राष्टपती की अभीभाशन के साथ ही इसकी शुरुवात हुई है बड़ी बाते आज राष्टपती ने अपने अभीभाशन में क्या कुछ कही सबसे पहले हम आपको वही दिखाएंगे राष्टपती ने आज तीनो कृशी कानूनों का लाप किस तरीके से किसानों को ओरा उसका जिक्र किया कृशी कानूनों का जिक्र करते हुए कहा कि ये किस किसानों को मिलेगा छोटे किसानों के लिए भी हितकारी है ऐसा राश्च्टपती ने कहा कई दलों ने कृषी सुधारू का समर्थन भी किया है राश्च्टपती ने इस बात का जिक्र किया कि रिकानून पर कोट के फैसले का सम्मान करेगी MSP पर सरकार रिकॉर्ड मातरा में खरीद रही है आपको बताएं कि कृषी कानून में यही एक सबसे बड़ा पेच है MSP को लेकर जिसको लेकर किसान लगातार अड़े हुए हैं तो यह सारी बाते आज राश्च्टपती ने अपने अभिभाशन में कही है साथी साथ राश्च्टपती ने चीन का जिक्र किया कहा कि हमारे जवान मूत और जवाब दे रहे हैं 26 जनवरी की घटना का भी जिक्र उन्होंने किया पविच्र दिन था अपमान हुआ दुरभागे पूण है उन्होंने साथ ही साथ कहा कि अभिव्यक्ती की आजादी है लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि कानून का पालन ना हो तिरंगे का अपमान का दुरभागे पूण रहा ये भी राश्ट्रपती ने कहा, उन्होंने कहा कि कानून का गंभीरता से पालन बहुत जरूरी है। अभी व्यक्ति के आजादी का जिक्र करते हैं उन्होंने कहा कि कानून का पालन भी जरूरी है। तिरंगे के अपमान को तुर्भा के पोनों राश्चुपती ने बताया है और तीसरी बड़ी और एहम बात आयोध्या में भवे राम मंदर का निर्मान शुरू हो गया है इसका जिक्र भी राश्चुपती ने अपने अभिवाशन में किया है जमु कश्मीर विकास के रास्ते पर चल रहा है ये भी उन्होंने बताया है कि किस तरीके से वहाँ पर शुनाव हुए और उसकी बाद विकास के रास्ते पर जमु कश्मीर 370 हटे के बाद जमु कश्मीर को नए अधिकार मिले हैं वो अधिकार आम जंता के लिए हैं लोगों के लिए हैं रक्षक शेत्र का जिक्र करते हुए कि किस तरीके से देश आतनिर्भर बना है और इसी पर जोर लगतार दिया जा रहा है कोरोना काल में किस तारीके से हिंदुस्तान आतनिर्भर बना है उसका जिक्र भी किया राश्रुपत्री है नवस्कार मैं हूँ अंजना ओमकश्यप अमें उमीद है यह विडियो आपको पसंद आया होगा लेटेस्ट खबरों के लिए यूँ ही देखते रही आज तक और इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक शेर और सब्सक्राइब करना ना भूले